Hello friends, welcome to ab classes। आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ वो है boiler. आज के वीडियो में बताऊंगा boiler का इंट्रोडक्शन दूंगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में जो कि हमारा लिखा हुआ है, और उस कितने प्रकार का होता है boiler, कितने टाइप्स का होता है, किस किस बेस पे उसको classification किया जाता है उसका, वो सारा इंक्लूड करूंगा। विथ डायग्राम बताऊंगा कि किस तरह हम इसको classification करते हैं, किस आधार पर करते हैं। हमारा वीडियो पूरा देखें जिससे कि आपकी कंसेप्ट क्लियर हो सके। इससे पहले भी मैं थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो डाल चुका हूँ, जो कि हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स रहती है, आप लास्ट में देखेंगे वहाँ पर उल्टा एरो बना रहता है, जहाँ पर टॉपिक लिखा रहता है उसको क्लिक करते ही नीचे देखेंगे तो पूरा बॉक्स खुल जाएगा, उसमें डायरेक्ट लिंक दी रहती है, वहाँ से क्लिक करके आप डायरेक्ट जा सकते हैं। जो लोग नए जुड़े हुए हमसे वो लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसा कि हम जानते हैं boiler क्या होता है। boiler का यूज सबसे पहले किस लिए होता है? स्टीम को जनरेट करने के लिए। कैसे एक्चुअली boiler क्या होता है? क्लोज्ड वेसल, एक बंद पात्र है या कह सकते हैं एक डिवाइस है, जिसमें हम क्या करते हैं, वाटर को भरते हैं और उस boiler को क्या करते हैं, हीट देते हैं। हीट के थ्रू क्या करते हैं, वाटर को गर्म करते हैं, वाटर कन्वर्ट होती है स्टीम में, और इस स्टीम को अलग अलग जगह यूज करते हैं। अब स्टीम तो सब किसी भी वाटर को गर्म करेंगे तो वो स्टीम में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन इस स्टीम को कैसे जनरेट करते हैं, हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर, जिससे हम इसका यूज कर सकें। जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए इसका यूज करते हैं स्टीम टर्बाइन में, स्टीम इंजन में यूज करते हैं इसको, अलग अलग फैक्ट्री में करते हैं, जैसे कि जो हमारी चीनी मिल्स होती हैं, हमारी टेक्सटाइल मिल्स होती हैं, इन सब में क्या करते हैं, हम स्टीम का यूज करते हैं। पावर प्लांट, इसके लिए जो boiler के पावर प्लांट रहते हैं जहाँ पर हम स्टीम को जनरेट करते हैं। इसके अलावा हम जो हमारे होम्स रहते हैं, हाउस रहते हैं, उनको गर्म करने के लिए भी स्टीम का यूज किया जाता है। तो ये डिफरेंट तरह से हम क्या करते हैं, स्टीम का यूज करते हैं। अब हम boiler तो हमने सुना है, लेकिन boiler को अलग अलग कैटेगरी में यूज के अकॉर्डिंग उसको डिवाइड किया गया, तो उसको हम अलग अलग प्रकार से हम classification बताते हैं और विथ डायग्राम बताएंगे। तो फ्रेंड्स, boiler तो आपको क्लियर हो गया होगा, boiler क्या कुछ नहीं है, ये क्लोज पात्र है या क्लोज वेसल है या क्लोज डिवाइस है, जिसका यूज हम स्टीम को जनरेट करने के लिए करते हैं by the application of heat, मतलब हीट को देकर वाटर को गर्म करते हैं एट the high pressure और हाई टेम्परेचर पर। अब हम बताते हैं इस कितने प्रकार के होते हैं और किस प्रकार से इसको classification कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसा आपको दिख रहा है boiler के टाइप्स, फर्स्ट होता है ड्रम की एक्सिस के आधार पर, जो कि यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर हिंदी में डेफिनेशन लिखी हुई है, यहाँ पर इंग्लिश में लिखी हुई है। मैं टिक लगा देता हूँ। सबसे पहले बता रहा हूँ, जो फर्स्ट बताने वाला हूँ, ड्रम की एक्सिस के आधार पर, इंग्लिश में यहाँ पर आप पढ़ लें, यहाँ पर डेफिनेशन लिखी हुई है और हिंदी में यहाँ पर लिखी हुई है। दोनों ही वही आप notes बनाने के अपने तरीके हैं, या स्क्रीनशॉट लेके बना सकते हैं, वीडियो पूरा देख के बना सकते हैं, ये आपका तरीका है।
लेकिन मैंने कोशिश की हिंदी और इंग्लिश में दोनों में समझाने की, जिससे कि आप कैसे भी आपके कंसेप्ट क्लियर हो। तो हम देखते हैं सबसे पहले क्या लिखा है, ड्रम की एक्सिस के आधार पर। पहला लिखा है हॉरिजॉन्टल boiler और वर्टिकल boiler. तो जैसे कि हॉरिजॉन्टल boiler मतलब क्या होता है, जो boiler बनाता है उसमें एक ड्रम लगा हुआ रहता है। ड्रम की पोजीशन के अकॉर्डिंग, मतलब ड्रम अगर लेटी हुई पोजीशन में है तो उसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल पोजीशन। मतलब अगर ड्रम किसी boiler में लेटी हुई पोजीशन में रखा हुआ है तो उसको हम बोलेंगे हॉरिजॉन्टल boiler. अगर ड्रम खड़ी हुई पोजीशन में है तो उसको वर्टिकल पोजीशन बोलते हैं। तो अगर किसी boiler में जो ड्रम लगा हुआ है जिसमें वाटर नीचे साइड क्या रहता है, वाटर भरा रहता है, और जो स्टीम जनरेट होती है वो आधे ड्रम के ऊपर, मतलब ऊपर भर जाती है। मतलब आधे ड्रम में वाटर भरा रहता है, जैसे ही गर्म होता रहता है वाटर ऊपर ऊपर की ओर क्या होता है, स्टीम जनरेट होती रहती है और वहीं पर निर्मित होकर भरी रहती है। तो boiler का जो ड्रम का यूज होता है। अब क्या होता है, अगर खड़ा हुआ boiler तो वर्टिकल पोजीशन होती है, तो उसको हम वर्टिकल boiler बोलते हैं। और जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा हुआ है Lancashire boiler, Babcock Wilcox boiler. तो हम एक boiler को किसी से हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं एग्जाम्पल से। फ्रेंड्स, ये जो boiler है Babcock and Wilcox boiler, जो कि हॉरिजॉन्टल टाइप boiler होता है। इसमें जो ड्रम दिख रहा है, ड्रम दिख रहा है, ड्रम लगा हुआ है। इसमें 3/4 पोजीशन में क्या भरा हुआ है, वाटर भरा हुआ है। इसमें क्या होता है, जब ये हीट जाती है तो इसको गर्म होते हैं तो ऊपर की साइड क्या होती है, स्टीम जमा होने लगती है, उसको हम स्टीम वाल्व के थ्रू बाहर ले लेते हैं। तो इसकी जो पोजीशन दिख रही है, कैसी पोजीशन दिख रही है आपको, हॉरिजॉन्टल पोजीशन, मतलब लेटी हुई पोजीशन। इसलिए इस boiler को हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल boiler या क्षैतिज boiler. नेक्स्ट जो एग्जांपल है, नेक्स्ट एग्जांपल है lancashire boiler का, जो कि हॉरिजॉन्टल टाइप boiler होता है। अब देख रहे हैं, ये दिख रहा है आपको, ये दो पोजीशन दिख रही है इसका, जी इसको ड्रम बोलते हैं। इसमें क्या रहता है, वाटर भरा रहता है और जो स्टीम जनरेट होती है वो ऊपर की साइड जनरेट हो जाती है, ठीक है। अब क्या होता है, ये boiler की पोजीशन दिख रही है आपको, जो मेन पर्पज है हमारा समझने का कि हॉरिजॉन्टल क्यों बोलते हैं इसको। तो ये लेटा हुआ दिख रहा है आपको, ये इसकी पोजीशन कैसी है, लेटी हुई। अगर इसको खड़ा कर दिया जाए, जिन boiler में इस तरह का ड्रम खड़ा होता है उसको हम वर्टिकल boiler बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इस boiler की पोजीशन कैसी है, हॉरिजॉन्टल है, लेटी हुई है, इसलिए हम इसको हॉरिजॉन्टल पोजीशन, हॉरिजॉन्टल boiler बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये है वर्टिकल boiler. वर्टिकल boiler मैंने जैसे बताया कि अगर जो हमारा ड्रम, ये ड्रम दिख रहा है, इसमें ही वाटर भरा है, इसमें ही पूरी प्रोसीजर हुई इसकी, ठीक है। और नीचे साइड वाटर रहता है, ऊपर साइड क्या होती है, स्टीम जनरेट होने लगती है, क्योंकि जो वाटर का वजन ज्यादा होता है, स्टीम हल्की होती है, तो वो ऊपर की ओर जमा होने लगती है जैसे ही वाटर गर्म होता है। तो इसकी जो पोजीशन दिख रही है, हमारा जो मेन पर्पज बताना है कि वर्टिकल boiler क्या होता है, तो ये जो दिख रहा हुआ एक खड़ा हुआ पोजीशन दिख रही है, मतलब जो टंकी है इसकी या ड्रम है कैसी है, खड़ी हुई है, इसलिए इस कैसी पोजीशन में, वर्टिकल पोजीशन में, इसलिए हम इसको वर्टिकल boiler बोलते हैं। जी एग्जाम्पल था कॉकरन boiler, किसका एग्जाम्पल था, वर्टिकल boiler.
तो फ्रेंड्स ये समझ में आया होगा हॉरिजॉन्टल boiler और वर्टिकल boiler क्या होता है। अब नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट जो टाइप होता है हॉट गैसों के आधार पर या ट्यूब्स के आधार पर। इसको भी फ्रेंड समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें कई बार डिफरेंस पूछा जाता है एग्जाम में। मैं सारे वीडियो एग्जाम पर्पज से ही बनाता हूँ जिसमें आप थ्योरी में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो ये नेक्स्ट जो है वो क्या है, हॉट गैसों के आधार पर या फिर ट्यूब्स के आधार पर, दो तरह इसको क्लासीफाई कर सकते हैं, हॉट गैसेस और ट्यूब्स के आधार पर। मतलब टू टाइप्स के boiler होते हैं। इसमें क्या होता है, टू कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। एक होता है फायर ट्यूब boiler, दूसरा होता है water tube boiler. Fire tube मतलब फायर होता है आग जलाना, वाटर ट्यूब मतलब ट्यूब्स के अंदर से वाटर फ्लो होना। अब दोनों को मैं बहुत अच्छी तरह समझाऊंगा, समझने की कोशिश करना। पहला है फायर ट्यूब boiler. अब क्या रहता है, boiler में ट्यूब्स यूज की जाती है, ट्यूब्स वाटर के लिए और फायर के लिए। अब यहाँ पर फर्स्ट क्या है, फायर ट्यूब boiler. तो फायर की बात करते हैं। जो ट्यूब्स यूज की जाती हैं boiler के अंदर, अगर जो फायर मतलब हॉट गैसेस होती हैं, क्या होती है, हम जब कोयला या कोई भी हम ईंधन जलाते हैं वाटर को गर्म करने के लिए, तो जो हमारी गैसेस होती हैं, हॉट गैसेस होती हैं, गर्म गैसेस होती हैं, वो क्या करती हैं, अगर जो हमारी ट्यूब्स लगी हुई हैं, ट्यूब्स के अंदर से फ्लो हो रही है, मतलब ट्यूब के अंदर से फ्लो होगी और वाटर उसके आसपास सर्कुलेट होगा, मतलब ट्यूब गर्म हो जाएंगी और वाटर ट्यूब में कॉन्टेक्ट करेगा तो वो स्टीम में कन्वर्ट होने लगेंगी। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हमारी हॉट गैसेस हैं वो कहाँ से, ट्यूब्स के अंदर से फ्लो हो रही हैं। ऐसे boiler जिसमें ट्यूब्स के अंदर से हॉट गैसेस फ्लो होती हैं और जो वाटर होता है ट्यूब्स के बाहर सर्कुलेट होता है, ऐसे boiler को हम क्या बोलते हैं, फायर ट्यूब boiler. अब दूसरा होता है वाटर ट्यूब boiler. अब वाटर ट्यूब का मतलब होता है ट्यूब के अंदर से वाटर फ्लो हो रहा है, मतलब ऐसा boiler जिसमें ट्यूब के अंदर से वाटर फ्लो हो और जो हॉट गैसेस ट्यूब के बाहर हो। मतलब जब वाटर ट्यूब के अंदर से फ्लो होगा और हॉट गैसेस ट्यूब के बाहर से कॉन्टेक्ट करेंगी तो जो ट्यूब के अंदर वाटर है उसको गर्म करेगा और वो स्टीम में कन्वर्ट होने लगेगा। तो समझ में आया होगा फायर और वाटर ट्यूब। फायर ट्यूब मतलब होता है हॉट गैसेस ट्यूब के अंदर से फ्लो हो रही है, उसे हम फायर ट्यूब boiler बोलते हैं। अगर ट्यूब के अंदर से वाटर फ्लो हो रहा है तो उसे वाटर ट्यूब boiler बोलते हैं। अब दोनों के एग्जाम्पल करके समझा देता हूँ। जैसे कि फर्स्ट का एग्जाम्पल लिखा lancashire boiler और Cochran boiler. Lancashire boiler से मैं समझा दूंगा। तो फायर ट्यूब boiler देखते हैं lancashire boiler का एग्जाम्पल, फिर देखेंगे वाटर ट्यूब boiler जो कि babcock and wilcox boiler. ये फ्रेंड्स है फायर ट्यूब boiler जिसको lancashire boiler के नाम से जाना जाता है। फायर ट्यूब का मतलब ये जो ऊपर की ड्रम दिख रही है, ये इसको हम वर्टिकल, इसको हॉरिजॉन्टल boiler भी बोलते हैं और इसको फायर ट्यूब boiler भी बोलते हैं। अब ये ड्रम दिख रही है, ड्रम के अंदर क्या पूरे में वाटर भरा हुआ है, इसके अंदर से दो ट्यूब्स लगी है, ट्यूब्स दिख रही है, दो ट्यूब्स लगी हुई है। हम इन ट्यूब्स के अंदर क्या कर रहे हैं, हॉट गैसेस फ्लो करा रहे हैं। मतलब एक साइड यहाँ पर ग्रेटर रहती है, ग्रेटर पे क्या करते हैं हम यहाँ पर कोयले को जलाएंगे, यहाँ पर कोयले को जलाएंगे तो जो हमारी हॉट गैसेज या गर्म गैसेज जनरेट होंगी, वो क्या करेंगे, इसके अंदर फ्लो होंगी, इसके अंदर फ्लो होंगी मतलब ट्यूब को पूरे गर्म करेंगे। और तो ये इसके जो हमारे इस ड्रम में वाटर भरा हुआ है तो इसके कॉन्टेक्ट में आएगा ट्यूब्स के, और तो वाटर गर्म होगा वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मतलब जो मेरे समझाने का मतलब था कि फायर ट्यूब boiler क्या होता है, तो ये जो ट्यूब्स हैं इसके अंदर से फायर मतलब जो हॉट गैसेस फ्लो हो रही हैं, वाटर इसके आसपास भरा हुआ है, मतलब इस ड्रम में आसपास भरा हुआ है, जबकि ये थ्रू आउट यहाँ से यहाँ तक है, दो ट्यूब्स लगी हुई, इसके अंदर से हम हॉट गैसेस फ्लो करा रहे हैं। यहाँ पर कोयला जला के अंदर ये अंदर क्या कर रहा है, हॉट गैसेस फ्लो करा रहे हैं, उसके आसपास क्या भरा हुआ है, वाटर ये पूरे ड्रम में भरा हुआ है। ये दो ट्यूब्स में सिर्फ ओनली फायर जा रही है। ऐसे boiler को हम फायर ट्यूब boiler बोलते हैं। अब हम बात करते हैं वाटर ट्यूब boiler की। ये है babcock and wilcox boiler. इस ये कौन सा होता है, वाटर ट्यूब boiler. कैसे होता है मैं समझा देता हूँ। ये यहाँ पर ट्यूब्स लगी, नंबर ऑफ ट्यूब्स लगी हुई है और यहाँ पर फायर हो रहा है, फायर दिख रहा है आपको, हो रहा है, ये फायर हो रहा है, इसमें से हॉट गैसेज जनरेट हो रही है। वो कह रही है इस ट्यूब्स के आसपास मूव हो रही है, इस ट्यूब के आसपास हो रही है और ट्यूब्स को गर्म कर रही है। यहाँ से क्या हो रहा है, वाटर आ रहा है, वाटर इसके अंदर फ्लो हो रहा है, ट्यूब्स के अंदर क्या हो रहा है, वाटर फ्लो हो रहा है, हॉट गैसेस ट्यूब के बाहर फ्लो हो रही है। मतलब जब वाटर ट्यूब के अंदर से फ्लो हो, हॉट गैसेस बाहर हो, तो उस boiler को हम क्या बोलते हैं, water tube boiler. Friends concept एक ही है, अगर ट्यूब के अंदर से वाटर फ्लो हो रहा है और हॉट गैसेस बाहर हो, उसके कॉन्टेक्ट में हो, तो हम कहते हैं वाटर ट्यूब boiler. इसको हम हॉरिजॉन्टल boiler भी बोलते हैं। तो याद रहे फ्रेंड्स, समझ में आया होगा, हॉट गैसेस बाहर है और वाटर ट्यूब्स के अंदर है, उसको हम वाटर ट्यूब boiler बोलते हैं। फ्रेंड्स ये फर्स्ट, ये सेकंड टाइप था, इसको आप नोट कर लें ये दोनों को। ये हिंदी की डेफिनेशन थी, इंग्लिश में भी आप नोट कर सकते हैं, हम बता देते हैं आपको। ये वाटर ट्यूब boiler ये हिंदी में था, यहाँ पर ये इंग्लिश में है, दोनों ही। इसको भी आप पढ़ सकते हैं इंग्लिश में और हिंदी में भी, जिसमें आपको समझ में आए। अब नेक्स्ट टाइप में पढ़ते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आपको ये वीडियो भी लेंथिंग लगे और जल्दी से कवर हो जाए। अब ये है नेक्स्ट, इसको जल्दी समझा देता हूँ। ये ईंधन के आधार पर, मतलब जो फ्यूल यूज करते हैं जलाने के लिए, उसमें कोल यूज भी कर सकते हैं, ऑयल फायर्ड भी यूज कर सकते हैं और इलेक्ट्रिक फायर्ड भी यूज करते हैं। तीनों यूज करके हम हीट को जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है जो इंपॉर्टेंट है वो है प्रेशर के आधार पर। इसको हम समझने की कोशिश करेंगे प्रेशर के आधार पर, बहुत ईजी है। अब स्टीम के दाब या प्रेशर के आधार पर बहुत डिफरेंट टाइप के boiler, जैसे कॉकरन है, lancashire boiler, ऐसे एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। कुछ boiler ऐसे होते हैं जो कि 80 बार से कम पर ही स्टीम जनरेट हो जाती है इनके अंदर। मतलब ऐसे boiler जिनमें 80 बार से कम पर स्टीम जनरेट होती है, मतलब प्रेशर होता है वो 80 बार से कम हो उतने पर ही स्टीम जनरेट होता है। ऐसे boiler क्या कहलाते हैं, लो प्रेशर boiler. मतलब टू टाइप्स के होते हैं। पहला क्या है, low pressure boiler. Low pressure boiler वह boiler होते हैं जिसमें 80 बार दाब से या प्रेशर से कम पे स्टीम जनरेट हो जाती है, ऐसे boiler हमें लो प्रेशर boiler की कैटेगरी में आते हैं। जैसे Cochran boiler, Lancashire boiler होता है, lancashire boiler, ऐसे और सारे बहुत सारे boiler होते हैं, तो वो किस कैटेगरी में आएंगे, लो प्रेशर boiler. नेक्स्ट है high pressure boiler. High pressure boiler वह boiler होते हैं जिसमें 80 बार प्रेशर या दाब पर या उससे अधिक प्रेशर पर स्टीम जनरेट होती है, ऐसे boiler क्या कहलाते हैं, हाई प्रेशर boiler कहलाते हैं। ऐसे boiler कैटेगरी में आते हैं जैसे बेंसन boiler है, बेलॉक्स boiler है, ऐसे बहुत सारे boiler होते हैं। मतलब ऐसे कोई भी boiler हो जिस पर 80 या 80 बार से एबव प्रेशर पर या दाब पर स्टीम जनरेट होती है, ऐसे boiler हाई प्रेशर boiler की कैटेगरी में आते हैं। अब ये हिंदी हो गई, इंग्लिश में भी आप नोट कर सकते हैं क्योंकि हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आप लिख सकते हैं, इसलिए मैंने कोशिश की हिंदी इंग्लिश में लाने की। अब आप दोनों में notes बना सकते हैं और पढ़ सकते हैं दोनों में डिफरेंस करके। यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, उनको भी आप नोट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है उपयोग के आधार पर। उपयोग मतलब यूज के आधार पर। तो अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यूज के आधार पर देखें हम स्टेशनरी फिक्स्ड boiler. फिक्स मतलब होता है स्तर, एक जगह, तो एक जगह मतलब जो boiler एक जगह इस तरह रहती है, मतलब फिक्स होता है। जैसे पावर प्लांट वगैरह में boiler बनाते हैं तो एक जगह कैसे रहते हैं, फिक्स रहते हैं। ऐसे boiler जो एक जगह फिक्स रहते हैं वे boiler स्टेशनरी boiler कहलाते हैं। और दूसरे boiler होते हैं पोर्टेबल boiler. कैसे होते हैं, पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं। ऐसे boiler जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से जा सकते हैं, ऐसे boiler पोर्टेबल boiler की कैटेगरी में आते हैं। जैसे रेल इंजन boiler, पानी के जहाज होते हैं। अब जो रेल इंजन boiler को मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, आपको समझ में आएगा पोर्टेबल boiler स्टेशनरी boiler में क्या डिफरेंस होता है, क्या होता है। जैसे ये रेल इंजन boiler है, ये boiler दिख रहा है, ये पोर्टेबल boiler की कैटेगरी में आती है। इसका काम होता है रेल को चलाना, इसलिए इसको रेल इंजन boiler बोलते हैं। आपको दिख रहा है इसका यूज, ये पोर्टेबल है मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान से आसानी से जा सकता है और इसका यूज भी किया जा सकता है। तो ऐसे फ्रेंड्स जो boiler होते हैं उसको हम क्या करते हैं, पोर्टेबल boiler. तो फ्रेंड इसको भी आप क्या कर सकते हैं, ये इंग्लिश में, यहाँ पर हिंदी में डेफिनेशन होगी, यहाँ पर इंग्लिश में, क्योंकि थ्योरी पर्पज से मैंने वीडियो बनाया, आप थ्योरी में कैसे भी एग्जाम में परफॉर्म कर सकें अच्छा सा। नेक्स्ट जो यूज है, जो मतलब आधार जिस आधार पर इसको कैटेगरी में डिवाइड वो है वाटर सर्कुलेशन boiler के आधार पर। अब जो boiler के अंदर वाटर सर्कुलेट किया जाता है, जिस वाटर को गर्म किया जाता है, वो किस दो बेसिस पे फीड किया जाता है। एक तो नेचुरल सर्कुलेशन होता है वाटर का और एक फोर्स सर्कुलेशन होता है। अब नेचुरल सर्कुलेशन आप आसानी से समझ सकते हैं कि नेचुरल बिना किसी फोर्स के नॉर्मली सर्कुलेट हो रहा है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ बिना किसी बाहरी फोर्स के हो रहा है, जो कि जो हमारी हीट रहती है कन्वेक्शन, हीट कन्वेक्शन के आधार पर ही हमारा boiler सर्कुलेट हो रहा है। मतलब इस तरह जनरेट की जाती है ट्यूब्स वगैरह कि वाटर जैसे गर्म होगा स्टीम जनरेट होगी, वाटर कम होगा ऊपर से नेचुरली वाटर फिर से ट्यूब्स के अंदर आ जाएगा।
इस तरह के जो boiler होते हैं वो नेचुरल सर्कुलेशन boiler की कैटेगरी में आते हैं, उसमें नेचुरल तरीके से वाटर सर्कुलेट होता है। नेक्स्ट होता है फोर्स सर्कुलेशन boiler. जो हमारे नेचुरल सर्कुलेशन boiler होते हैं वो लो boiler प्रेशर की कैटेगरी में आते हैं। किसमें? लो प्रेशर boiler की कैटेगरी में आते हैं। अब है फोर्स सर्कुलेशन boiler. फोर्स मतलब किसी बाहरी एक्सटर्नल फोर्स से हम वाटर को सर्कुलेट करें, किसी पंप के थ्रू। पंप वाटर को सर्कुलेट करने के लिए पंप यूज करते हैं, तो मतलब किसी पंप के थ्रू वाटर को हम सर्कुलेट कर रहे हैं। ऐसे boiler जो होते हैं उनको हम बोलते हैं, वो किस कैटेगरी में आते हैं? फोर्स सर्कुलेशन की कैटेगरी। और ये हाई प्रेशर boiler जो होते हैं उसमें फोर्स के थ्रू वाटर को सर्कुलेट किया जाता है, फोर्स मतलब पंप लगाकर। नेक्स्ट आपको जिसकी डेफिनेशन आपको ये लिख लें पहले, इसके एग्जांपल भी लिख सकते हैं आप, जो मैं आपको इंग्लिश में आप पढ़ेंगे तो आपको एग्जांपल मिल जाएंगे बहुत सारे। तो फ्रेंड्स यहाँ देखें, आपको इंग्लिश हिंदी में दोनों हिंदी ऊपर डेफिनेशन थी और दोनों की हम निकाम मिक्स करके आप पढ़ें, जिससे आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाए। यहाँ पर देखो एग्जाम्पल भी लिखे हुए हैं ये नेचुरल सर्कुलेशन boiler के और फोर्स सर्कुलेशन boiler, ये एग्जाम्पल है, इनको भी आप नोट कर सकते हैं, जिससे कि आप अच्छा सा वीडियो पूरा समझ सकें और थ्योरी में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। अगर आप फ्रेंड्स वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करें, शेयर करें, अपने फ्रेंड्स को भी बताएं, क्योंकि मैं सारे वीडियो मैक्सिमम थ्योरी की तो कोशिश करूंगा कि वो हिंदी इंग्लिश दोनों में हो, जिससे आप वहीं पर हिंदी पढ़ सकें, वहीं पर इंग्लिश पढ़ सकें और दोनों मिक्स करके आप एक कंसेप्ट क्लियर कर सकें और उसको लिख सकें, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़े। तो फ्रेंड्स अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबा लें और हमारा वीडियो लाइक जरूर किया करें। Thank you friends.